नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel. दोस्तों, शरद पूर्णिमा का बहुत बड़ा महत्व होता है। इस दिन चंद्रमा अपने पूरे स्वभाव पर होता है। कहते हैं कि शरद पूर्णिमा की रात अमृत बरसता है। इस अमृत को आप भी ग्रहण कर सकते हैं। इस दिन खीर बनाने का प्रावधान है। मान्यता है कि इस दिन अगर आप खीर बनाकर खुली चांदनी में रखते हैं और अगले दिन उसे ग्रहण करते हैं तो आप भी इस अमृत को ग्रहण कर सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लाए हैं आपके लिए शरद पूर्णिमा पर किए जाने वाले बहुत ही आसान और बहुत ही शक्तिशाली और सरल उपाय। दोस्तों जी, इस उपाय को एक तरफ़ झाँक करना बहुत आसान है, बहुत ही सस्ता है, वहीं दूसरी ओर इसके प्रभाव बहुत ही शक्तिशाली और चमत्कारी है। इस उपाय के लिए आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ चाहिए चार लौंग। जी हाँ दोस्तों, वही लौंग जो घरों में आप मसाले या फिर मुखवास के रूप में इस्तेमाल करते हैं। बस आपको चार लौंग लेनी है और एक लाल रंग का कपड़ा लेना है। इसके बाद आपको महालक्ष्मी और कुबेर जी, जो कि दोनों ही धन के लिए जाने जाते हैं, महालक्ष्मी और कुबेर को ध्यान में रखते हुए और उनका ध्यान अपने हाथ जोड़कर करते हुए अपने घर के जहाँ भी आपका पूजा का मंदिर है वहाँ पर आप बैठ जाएँ और एक देसी घी का दीपक जला लें। अब जो दोस्तों आपने दो चार लौंग ली थी, उनमें से आपको दो दो जोड़े बना लेने हैं, यानी कि एक जोड़े में दो लौंग और दूसरे जोड़े में दो लौंग। इस प्रकार से दो दो लौंग के दो जोड़े हो जाएँगे। अब एक जोड़े को, यानी कि दो लौंग को आपको उस दीपक में डाल देना है और बची हुई दो लौंग को आपको अपने घर के पूजा मंदिर में उस लाल रंग के कपड़े को बिछाकर उसी में रख देना है। उसके बाद दोस्तों हाथ जोड़कर इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम ऐं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी देवे नमः। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप कर लेने के बाद आप महालक्ष्मी और धन के देवता कुबेर जी से अपनी मनोकामना मांगे और जो बाकी की बची हुई दो लौंग जो अपने लाल रंग के कपड़े के ऊपर रखी थी, आपको इसे उसी लाल कपड़े में लपेटकर अपने घर में जहां कहीं भी आप पैसे रखते हैं, धन रखते हैं, इसे महालक्ष्मी का महास्वरूप मानते हुए पूरे सच्चे मन से और श्रद्धा भाव से अपने घर की तिजोरी में रख देना है, यानी उस स्थान पर रख देना है जहां पर आप अपना धन रखते हैं। बस दोस्तों आपको यही एक छोटा सा उपाय करना है। इसके अलावा आपको किसी भी तंत्र मंत्र की आवश्यकता नहीं है। इस उपाय को करने के बाद कुछ ही दिनों में आपकी सभी मनोकामनाएं जो भी आपने महालक्ष्मी जी से मांगी थी, हाथ जोड़कर आंखें बंद करके जो भी ध्यान में रखते हुए उनका महालक्ष्मी जी का ध्यान करते हुए जो भी आपने अपनी मनोकामनाएं मांगी थी, वह सभी बहुत ही जल्द पूरी हो जाएंगी। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण और चमत्कारिक लाभ जो देखने को मिलता है, ऐसे व्यक्ति जिनके सिर पर कर्जा हो या फिर कर्जे से मुक्ति पाना चाहते हो, उनका सभी का कर्जा बहुत ही जल्दी मुक्त हो जाता है और आपके पास इतना पैसा आ जाता है कि आपके लिए संभालना भी मुश्किल हो जाता है। बस आपको दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहली बात तो यह कि उपाय करते समय आपको इसके बारे में किसी को बताना नहीं है और दूसरी बात, आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई शंका नहीं होनी चाहिए। पूरी श्रद्धा, विश्वास और उमंग के साथ इस उपाय को करें, क्योंकि दोस्तों शरद पूर्णिमा की रात को किए जाने वाले उपाय बहुत ही चमत्कारी होते हैं। लोग पूरे साल इस महासंयोग का इंतजार करते हैं, इस शरद पूर्णिमा की रात का इंतजार करते हैं ताकि वे इस उपाय को कर सकें और अपने जीवन में आ रही धन संबंधी हर प्रकार की मुश्किल को वे खत्म कर सके। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में जाते धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।